प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, हमने इसी पुस्तक में सबसे पहले पाठ में भाषा के कई रूप पढ़े थे। हमने पढ़ा था मौखिक रूप, जो हम बोल के व्यक्त करते हैं। हमने पढ़ा था लिखित रूप, जिसके अंतर्गत पत्र भी आते हैं, और हमने पढ़े थे सांकेतिक रूप से भावों को व्यक्त करने का तरीका। आज बच्चों हम विस्तार में बात करेंगे भाषा के लिखित रूप पत्र लेखन की। हम सभी जानते हैं कि पत्र का प्रयोग किस लिए किया जाता है। बहुत दूर बैठे मित्रों और परिवारजनों से बात करने के लिए। बच्चों, पत्र लेखन एक कला है और इसमें क्या कलाकारी है? इसमें कलाकारी है भाषा का शुद्ध रूप होना, शब्दों का शुद्ध रूप होना, वाक्यों का शुद्ध रूप होना और अपने भावों को संक्षिप्त रूप में बहुत बढ़िया तरीके से कहना। यह सब क्या है? एक कला, यह एक गुण है। तो आइए आज इस गुण को सीखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पत्र के प्रकार की। पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक पत्र जिसे कहते हैं फॉर्मल लेटर, यह लिखे जाते हैं किसी अधिकारी को प्रार्थना या निवेदन करते हुए। आप शिकायत भी कर सकते हैं यदि आपने किसी से कोई चीज खरीदी हो और वह ठीक से काम ना कर रही हो। दूसरे प्रकार के पत्र होते हैं अनौपचारिक पत्र, इनफॉर्मल लेटर। यह पत्र लिखे जाते हैं माता पिता, भाई बहन, दादा दादी, नाना नानी, अन्य रिश्तेदारों को और मित्रों को। बच्चों, पत्र लिखते समय ध्यान देने योग्य बातें कौन सी हैं? आइए इन्हें ध्यान से पढ़ते हैं। पत्र की भाषा सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए। पत्र की लिखावट साफ सुथरी होनी चाहिए। विराम चिन्हों का सही ढंग से प्रयोग होना चाहिए। जिसको पत्र लिखा जा रहा हो उसके लिए उचित संबोधन का प्रयोग होना चाहिए। आइए बच्चों अब उदाहरण देखते हैं। सबसे पहले उदाहरण देखते हैं हम प्रधानाचार्य को अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र का। सबसे पहले हमने संबोधन एवं जिनको हम पत्र लिख रहे हैं उनका हमने पता दिया है। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य, नेशनल पब्लिक स्कूल लखनऊ। यह लिखने के बाद देखिए अब हम विषय लिख रहे हैं, अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र।
अब हम कह रहे हैं महोदय, क्योंकि वे हमसे बड़े हैं। सविनय निवेदन है कि मेरे बड़े भाई का शुभ विवाह 10 फरवरी 2015 को होना निश्चित हुआ है। बारात कानपुर नगर जाएगी। मुझे भी भाई की बारात में जाना है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे 10 फरवरी और 11 फरवरी 2015 दो दिनों का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। सादर, नीचे जिसने पत्र लिखा हो उसके विवरण के साथ आइए पढ़ते हैं। अनुभव कश्यप, कक्षा चार ए, दिनांक 8 फरवरी 2015। तो बच्चों, यह थे एक औपचारिक पत्र के कुछ मुख्य भाग। आपने जिसको पत्र लिखना है उनका पता, विषय, सही संबोधन और जो पत्र लिख रहा है उसका विवरण। आइए आप देखते हैं किस प्रकार अनौपचारिक पत्र लिखे जाते हैं। मित्र को जन्मदिन पर बधाई पत्र, गोविंद नगर, कानपुर, 15/8/2015। प्रिय मित्र गुरमीत, नमस्कार। मैं यहाँ कुशल से हूँ और आशा करता हूँ कि आप सपरिवार कुशल से होंगे। मुझे पता है कि 25 अगस्त को तुम्हारा जन्मदिन है। मैं तुम्हें जन्मदिन की बधाई देता हूँ। ईश्वर करे तुम दीर्घायु हो और जीवन में सफलता प्राप्त करो। मेरी ओर से चाचा जी और चाची जी को प्रणाम कहना। पत्रोत्तर की प्रतीक्षा में तुम्हारा प्रिय मित्र अंबुज। तो देखा बच्चों, औपचारिक और अनौपचारिक पत्रों के बीच में क्या अंतर होता है। औपचारिक के विपरीत अनौपचारिक की भाषा अधिक सरल होती है, उसमें मिठास होती है, उसमें भाव होते हैं। तो इसी प्रकार से कई अन्य उदाहरण भी इस पुस्तक में दिए गए हैं। हम आशा करते हैं कि आप इन उदाहरणों को पढ़ेंगे, समझेंगे और पीछे दिए हुए अभ्यास को अच्छे से करेंगे। धन्यवाद।